दोस्तों, कैसे हो आप लोग? उम्मीद है अच्छे होंगे। आज मैं आपको बताऊंगी जो भी आपके CPM work करने की वजह से जो Problem आपके चैनल पे ऐड बंद हुआ है और आप भी जानना चाहते होंगे मेरी तरह कि आपका ऐड कब स्टार्ट होगा। क्या हम ऐसे ही वीडियो डालते रहें अपने चैनल पे और उसका कभी इनकम ही नहीं होगा, या फिर हम दूसरा चैनल बना लें इसको छोड़ के। तो ये सारे जो क्वेश्चन हैं हमारे माइंड में भी चल रहे हैं और आपके भी माइंड में चलता ही होगा, उम्मीद है। तो आज ये सारे क्वेश्चन के आंसर हम आपको देंगे, क्योंकि लिए जो Problem आप फेस कर रहे हैं वही Problem हम भी फेस कर रहे हैं। तो ये मेरे साथ भी यही Problem हुआ है, तो इसलिए हम आपकी भी Problem को समझ सकते हैं कि क्या Problem आपको कैसा फील हो रहा होगा कि इतनी मेहनत करके वन थाउजेंड सब्सक्राइबर और फोर थाउजेंड का वॉच आवर कंप्लीट करके आपने किस तरह से अपने चैनल को मोनेटाइज किया है और उसके बाद आपको रिज़ल्ट में क्या मिल रहा है। CPM work करने की वजह से आपका जो ऐड है वो आ ही नहीं रहा है और आप अब रेवेन्यू जनरेट कर ही नहीं पा रहे हैं। तो ये सब का आंसर चलिए आपको देते हैं। हमने यूट्यूब टीम से बात की है और उसके बाद ही आपको ये वीडियो दे रहे हैं कि कैसे क्या हो सकता है और क्या होगा और क्या करना चाहिए हमें। तो चलिए ये ओपन हो रहा है। जैसा कि आपको दिख रहा है कि कल मैं मेल की थी यूट्यूब टीम को और पूछी थी उनसे, when will ads start on my YouTube videos, please tell me and solve this problem. I don't see any banner in my YouTube analytics regarding limited ads. तो मैंने उनसे क्वेश्चन किया कि मेरा Ads YouTube video पर कब स्टार्ट होगा, प्लीज़ मुझे बताइए एंड सॉल्व this Problem, और इस समस्या को जो Problem है उसे सॉल्व करिए। I don't see any banner my YouTube analytics regarding limited ad. Limited ad से रिलेटेड कोई बैनर हमें नहीं दिख रहा है यूट्यूब एनालिटिक्स में। तो ये क्वेश्चन मेरा था। फिर उन्होंने मुझे मेल किया है और बताया कि इस Problem का क्या है solution, और वो उन्होंने आंसर दिया है। तो लिखे हैं, thanks for getting back to us. हमने उनके पास दोबारा मेल किया तो उन्होंने इसका शुक्रिया किया मुझे कि हमसे फिर से संपर्क करने के लिए बहुत शुक्रिया। We understand that you need answer relating to your ad serving. हम समझ सकते हैं कि आपको अपने ऐड से रिलेटेड उत्तर चाहिए। Let me provide you with some insight. चलिए हम आपको कुछ दिखाते हैं या बताते हैं। Once your channel has experienced invalid traffic, एक बार आपका चैनल इनवैलिड ट्रैफिक का अनुभव कर लेता है, ad revenue from invalid traffic is refunded back to the advertiser affected. तो रेवेन्यू जो है, जो इनवैलिड ट्रैफिक के वजह से आता आया है, उसको अफेक्टेड एडवर्टाइज़र जो है उसको रिफंड कर दिया जाता है। This means that ads may still run on the affected content. जो आपके अफेक्टेड कंटेंट है उस पर अभी भी, इसका मतलब यह है कि अभी भी आपके जो अफेक्टेड कंटेंट है उस पर ऐड आ सकते हैं, आ रहे हैं, ठीक है। But that the advertiser isn't charged, पर हम उससे, पर हम एडवर्टाइज़र से उसका चार्ज नहीं लेते हैं। This may result in a visible decrease in estimated revenue in YouTube analytics and ad serving on your channel may be limited when invalid traffic occurs. Learn more about invalid traffic and monthly estimated revenue. तो आप, इसका मतलब है कि आपको अपने यूट्यूब एनालिटिक्स में जो रेवेन्यू है, एस्टिमेटेड रेवेन्यू जो है आपका एनालिटिक्स में डिक्रीज़ होते हुए आपको नज़र आ सकता है। तो इसकी पूरी जानकारी के लिए आप invalid traffic and monthly estimated revenue को और जानें। तो यहाँ पे इन्होंने एक आर्टिकल दिया है इनवैलिड ट्रैफिक का। जैसा कि मैं अपने एक वीडियो में इनवैलिड ट्रैफिक का फुल डिटेल में आपको बता चुकी हूँ कि क्या है, कैसे बचना है, आपको नहीं पता है तो मैं आई बटन यहाँ पे दे दूँगी, उस पर आप क्लिक करके वो चीज़ें आप जान सकते हैं। पर अभी पूरा ये जो है वीडियो इन्फॉर्मेशन पहले आप उसको जान लीजिए, फिर आप उस पर क्लिक करके या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी वो वीडियो का लिंक, आप वहाँ से क्लिक करके उसे देख के उसे भी जान सकते हैं कि क्या है इनवैलिड ट्रैफिक। फिर यहाँ लिखा हुआ है your ad serving and estimated ad revenue should normalise in time once invalid traffic is no longer detected. इसका मतलब है कि जब आपके चैनल पे बहुत समय से ये डिटेक्ट नहीं, इनवैलिड ट्रैफिक डिटेक्ट नहीं होगा तो आपका जो एड सर्विंग मतलब ऐड जो है फिर से वो आना स्टार्ट हो जाएगा और रेवेन्यू भी फिर से वो नॉर्मलाइज हो जाएगा आपका चैनल एक तरह से। ये है। Please continue working on deliver high quality and original content to be able to see your channel data go back to its ideal state again.
आप फिर से अपने चैनल के डेटा को पहले की तरह जाते हुए देखना चाहते हैं तो अपने अपने चैनल पे हाई क्वालिटी के कंटेंट और ओरिजिनल कंटेंट बना, बनाते रहिए, काम करते रहिए। कहने का मतलब ये है इनका। I hope this answer all your question. If you need anything else let us know. तो आपको भी ये समझ में आ गया है कि ये जो आपने जो इनवैलिड क्लिक एक्टिविटी करके आपने इनकम तो जनरेट कर लिया है और उसे अपने अकाउंट एडसेंस में ले लिया है, तो उस चीज़ की वो भरपाई कर रहे हैं कि मतलब आपके वीडियो पे ऐड तो आएगा पर उसका आपको रेवेन्यू जो है वो इनकम होगा नहीं। क्योंकि लिए इन्होंने ये साफ कहा है कि जो अभी भी अफेक्टेड कंटेंट है आपके इनवैलिड ट्रैफिक की वजह से, जो वीडियो जिस पे आपने इनवैलिड ट्रैफिक जनरेट करके अर्निंग की है उस पे अभी भी, भी Ads आ रहे हैं। कोई डिवाइस पे नहीं आ रहा होगा, किसी पे आ रहा है, तो मतलब कि आ रहा है Ads, उसके वो चार्ज नहीं ले रहे हैं, वो, वो Ads चल ही रहा है पर उसका ये चार्ज नहीं ले रहा है यूट्यूब उनसे, जब तक वो जो आपने जितना उन्होंने इनवैलिड क्लिक करके आपने ऐड चला के पैसे ले लिया उसकी वो भरपाई कर रहा है एक तरह से। तो जब तक ये हो नहीं जाता है तब तक फिर से आपका पहले की तरह चैनल होगा नहीं। जब पहले की तरह हो जाएगा, नॉर्मल हो जाएगा और कोई भी इनवैलिड एक्टिविटी नहीं देखी जाएगी आपके चैनल पे, तो फिर से आपका जो ऐड है वो आने लगेगा और पहले की तरह इनकम होने लगेगा अच्छे से। यही कहा गया है इस आर्टिकल में कि आप काम करिए, आपके काम अच्छे कंटेंट दीजिए और कुछ टाइम बाद आपके जब चैनल पे कोई ऐसी इनवैलिड एक्टिविटी नहीं देखी जाएगी तो ये ऐड फिर से आने लगेगा और उसके बाद रेवेन्यू भी होने लगेगा, पहले की तरह सामान्य हो जाएगा आपका चैनल। उम्मीद है दोस्तों आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है और अब आप ये गलती नहीं करेंगे। अगर आपका लैपटॉप में ऐड आ रहा है, मोबाइल में ऐड नहीं आ रहा है, तो आप सोच रहे हैं कि चलो मोबाइल में तो नहीं आ रहा ऐड तो हम लैपटॉप से ही CPM work करें और पैसे जनरेट करें, तो ये मत करिए। पैसे बनाने के चक्कर में पूरा चैनल ख़त्म हो सकता है आपका, क्योंकि अब बहुत स्ट्रिक्ट हो गया है यूट्यूब और इस चीज़ को सीरियसली होके वर्क करिए, क्योंकि कब तक ऐसे आप पैसे कमा लेंगे बताइए। बहुत सारे लोग हैं, कुछ बोलते हैं कि ये एक्सटेंशन है, इस एक्सटेंशन को आप अपने क्रोम ब्राउज़र में इंस्टॉल कर लीजिए, फिर उसके बाद आप अपना वहाँ पे डिवाइस को सेलेक्ट करिए, आईफोन है या एंड्रॉयड है, उसको सेलेक्ट करके फिर यूट्यूब से YouTube video को अपने प्ले करिए तो ऐड आने लगेगा। तो भैया ये बताइए, आपकी ऐड तो आएगा उस टाइम, ठीक है, आपके लैपटॉप पे हो सकता है ऐड आने भी लगे वो एक्सटेंशन को ऑन करने के बाद, पर दूसरे लोग जो चला रहे हैं मोबाइल और लैपटॉप चला रहे हैं उनके में तो आपके वीडियो पे ऐड तो नहीं आएगा ना। ये एक्सटेंशन आप इंस्टॉल करके अपने ही लैपटॉप पे अपनी वीडियो पे ऐड आप ला सकते हैं। पर ये कहिए कि जो इतने लोग यूज़ कर रहे हैं लैपटॉप, जिन उनके लैपटॉप पे तो आपकी वीडियो पे ऐड तो आएगा नहीं। तो ये सब CPM work मत करिए और जो इन्होंने बोला है कि आप काम करिए और कुछ टाइम के बाद आपका ऐड जो है वो वापस से जब चैनल आपका नॉर्मल हो जाएगा पहले की तरह तो फिर से ऐड आना शुरू हो जाएगा आपके चैनल पे और रेवेन्यू भी पहले की तरह होने लगेगा। उम्मीद है आपको ये इन्फॉर्मेशन बहुत अच्छी लगी होगी और अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करिए और चैनल पे नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसी तरह के कंटेंट आप चाहते हैं तो बेल का बटन दबा लीजिएगा, जिससे आपको लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.